चोटा पैकेट बड़ा घमाका सुनने में जतना भी क्लीशेड लगे हमने ये ना सिर्फ देखा है पर बाकी 11 टीम्स ने इसे महसूस भी किया है ये कहानी भी शॉट है पर इसका इंपक्ट एक्स्ट्रा लार्ज चलिए सुनाते हैं आपको नरेंदर की कहानी चोटे-चोटे देबच्पन में तो गाउं में पहले सेनिर पलेर कहलते दे तो आइसे गरांड पे मस्ती में चले जाते दे तो दिरे दिरे वा आँ पर स्टार्ट करताइए अच्छकृ67 स्टार्टिंग मा दोस्त निए पर खेलने लगी तो सबी उरआ गांवस लगपपथः खेलता था तो बाद में सभी कपवड़ी प्लेयरी दोस्त मैंगई Academic調 कवधी कहलते ह humility म Cincinnati york मुझाय के जरी इन सिर्ट मेλλी ठीन चично राणा है तो Except that तुपर रेट, देर कम्स दूपकी किडू हर्याना के बुडेन में परंपरा है कबड़ी की और उसी में समाया हुआ है नरेंदर का सफला तो कीप दे ट्रडिशन अलाइव और थ्राइव भाई, फामिली और मेरे कोच कोच भाई मतलब वह सरकारी जोब करते मतलब सरकारी कोच ओते जो अपने रियाना में वह भी पाले सी रिखलाडी थे तो उन्होंने कंटिन्यू गाउं में कबड़ी रखी तो उसके बाद उनकी सरकारी जोब लगी अब तक भी वह मतलब आगे नहीं यंग बच्चे खेलते तो उनको वही करवाते प्रैक्टिस हैं सभी को नमस्कार, मैं संदीप कंदोला कबड़ी कोच रियाना स्पोर्ट डिपार्टमेंट जब मैं बच्चों को कबड़ी शिकाता था तो एक छोटा सा बच्चा हर रोज कबड़ी मैच प्रैक्टिस देखने के लिए आता था और वो बड़ी गोर से और लगन से सीनियर खिलाडियों को खेलते हुए देखता था फिर मैंने जब देखा कि ये बच्चा हर रोज कबड़ी देखने आता है तो मैंने उसको कबड़ी खेल के परती मोटिवेट किया जिससे उसने कबड़ी खेलना सुरू किया और लगातार बहुत ही मैनत और अनुसासन से इस लड़के ने प्रैक्टिस की और उसका आज प्रिनाम है कि आज ये परो कबड़ी में एक परमुख रेडर बन के उबरा है कबड़ी का सितारा बनने के सफर में भरा होता है जुनून देश के खेल से जुड़ने की चाहत और धेर सारी मेहनत अब मतलब कहीं पर भी जानते हैं तो सभी लोग जान जाते हैं तो फेस वाल्यू बहुत बटगी कब डिपलेर ही फिला रहा है भरपूर मेहनत और प्रैक्टिस से इहोने खेलो इंडिया यूज गीम्स और जूनियर नाशनल्स में अपना रंग दिखाया और हर्याणा के इस लड़के का रंग पूरे तमिल नाडू पर छाया मारी कम से कम तीन साल पर लेगी दोस्ति मारी अमने साथ में तूनामेंट्स के लना स्टार्ट किया था मतलब ये लोकुल टूनामेंट्स होती है इतने अकलो जागे मतलब अभी एक दूसरे को भाई बांती इतने अकलो जागे अभी तो अजस्बाइस मन on his debut has shouldered the responsibility. He says don't worry skipper, I got this covered. Season 9, you know, it was kind of a turning point for Narendra as well. The time he started playing for Tamil Talaiwaj then...you know, the way he performed...he got lot of eyeballs that season. So that showed you know what he is built of. दो में निशे काम भी चल रहा दाप पी छे तो मतलब माच से पाले भी और पांथ अस मिट तो खेले भी थे तो मतलब इस बीच में जो नोने मेरा उसला वटा तो मतलब वो बहुत इपोर्टेंट था है फ्रोगवटी कियोंगी पैसे से मानले हो या फेस बाल्यू से मानले हो किसे मतलब लाइफ पूरी चेंज़ हर्थी प्रोगववटीने सभी मीं लाटी होगी किसी भी इंसान को ले है मनंदी प्रोगलम होती है या पीस बाल्यूस खेली sap यह दो यह मैंने खेले बाने तो वो दोनो प्रोकपडी ने थी सभी कि लाडियों को तो मुझा प्रोकपडी नहीं मान ले हो सभी को एक नया जिवन दी आ है पर जैसे जैसे एक्स्पेक्टेशन्स बढ़ते गए थोड़ा प्रेशर आने लगा बट उसे भी नरेंदर ने बखू भी डील किया जस्ट लाइक बॉस 15 seconds or under from here on, he's tried a couple of bonuses, has he got that no? Up he goes, down he comes, oh boy! Stills the Thunder, just a moment! This is one for the ages, he is a superstar! परो कवड़ी में नरेंदर बोलते तो उसके बाद I.T. का मैंने नाम चेंज कर लिया, नरेंदर रख लिया थो ने मतलब यही था कि मैं बच्पन में मजब मेरी जाता इटनी थी तो भी तो मतलब ठीक है, बाद में तो पठीकी थी तो उसे ननननना कायने तगे थे सबी तो भी तो वही नाम पग गया था Initially, you know, few matches, first two, three matches, he was still okay and then there was a downfall for seven matches, where his performance was low, I'll give you a behind-the-scenes since you asked this question, you know, I remember we were in Chennai, Chennai ले लेग and we lost the match and I remember meeting Narendra, Narendra was just waiting, he was very disappointed with his performance and all that, you know, he didn't know what happened, you know, sir, I could not move my leg So basically, there was a little bit of, you know, his body movement which changed from season 9 to season 10 which our analyst had identified and he had to work on it, his turn basically and this was brief to him and he practiced that and again came back and, you know, since then on it was almost like super 10, super 10, super 10 ठीके कबडडी मैच की तरह उतार चड़ाव तो होता ही रहता है पर अपने नरेंदर का मंत्र एकदम सिंपल है कर्म करो फाल की चिंता नहीं तो ये थी हवारी छोटी सी बड़ी कहानी सीजन 11 में देखेंगे कि कितने चमकेंगे ये राइजिंग स्टार